नमस्कार बच्चों, Hindi with Puspa में आप सभी का स्वागत है। जैसा मुझे उम्मीद है आप सभी बहुत मजे में होंगे, बहुत अच्छे से होंगे। तो बच्चों आज एक और टॉपिक है। कौन सी टॉपिक है? क्या पढ़ा था हमने? क्रिया विशेषण। तो क्रिया विशेषण के बाद क्या आएगा अब? संबंध बोधक। तो चलिए बच्चों आज हम पढ़ते हैं sambandhbodhak avyay के बारे में कि क्या होता है। स्टार्ट करते हैं संबंध बोधक। देखो बच्चों, संबंध मतलब क्या होता है? रिलेशन, ठीक है। जहां रिलेशन बताया जाए, संबंध बताया जाए, उसे हम क्या कहेंगे? sambandhbodhak avyay कहते हैं। अव्यय क्या होता है बताइए? अव्यय को हम दूसरा नाम क्या अभी हमने पढ़ा था, अविकारी भी कह सकते हैं, अविकारी, ठीक है बच्चों। ये याद रखना, ये आ, क्या होता है कि बार बार जब हम रिपीट करते हैं तो वो चीजें याद हो जाती है, तो अच्छी बात होती है वो। तो जो संबंध बोधक क्या है, एक अविकारी है, अव्यय भी है, अविकारी भी है। अब और अविकारी का क्या होता है उसमें बताइए? अविकारी में क्या होता है, वो चेंज नहीं होता है, जिसपे लिंग, वचन, काल, क्रिया का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, ठीक है। वो एक बार रिपीट हो गया। फिर से आप देखिए, संबंध बोधक किसके साथ आता है? जब संज्ञा और सर्वनाम के बाद आकर, संज्ञा और सर्वनाम के बाद आकर वाक्य के दूसरे शब्दों के साथ क्या करता है, संबंध बताता है। तो वाक्य, कोई भी वाक्य को पूरा करने के लिए क्या केवल संज्ञा और सर्वनाम ही होते हैं क्या बच्चों? जी नहीं बच्चों, उसमें क्या होते हैं, वाक्य में एक वाक्य को पूरा करने के लिए क्रिया भी होते हैं और बहुत संबंध बोधक शब्द भी होते हैं, बहुत सारे शब्द होते हैं उसके अंदर। तो ठीक है बच्चों, तो वाक्य में आए संबंध बोधक क्या होता है, वाक्य में आए संज्ञा और सर्वनाम का दूसरे शब्दों के साथ जो संबंध बतलाते हैं उसे हम क्या कहते हैं, संबंध बोधक कहते हैं। चलिए देखिए, जैसे क्या क्या है, निकट, दूर, आगे, पीछे, अंदर, बाहर और तरफ, पार, ये सारी, संग, साथ, अलावा। मैम आपने क्या पढ़ा रहे, आपने तो उसमें भी बताया था, यही क्रिया विशेषण में भी यही सब बताया था, फिर यहाँ संबंध बोधक में भी। तो बच्चों घबराइए मत, मैं आपका वो डाउट भी क्लियर करती हूँ, ठीक है। क्या चीज है, क्योंकि अंदर और बाहर हमने पिछले आ, क्लास में भी पढ़ा था क्रिया विशेषण के लिए भी। अब हम एक उदाहरण देख के समझते हैं। राम के आगे मैं खड़ा हूँ, किसके आगे आ रहा है? राम, ठीक है। तो ये किसकी बात हो जा रहा है? संज्ञा के बाद। मेरे आगे राम खड़ा है, अभी क्या हो गया? सर्वनाम के आगे, ठीक है। तो के आगे आगे ये सब क्या हो रहे हैं आपके संबंध बोधक। राम छत के ऊपर खड़ा है, ठीक है बच्चों। धन के बिना जीवन व्यर्थ है। सीता राम के साथ वन गई है। गरीबों की ओर ध्यान दीजिए। बच्चों आपने इसमें कुछ कॉमन चीज देखी क्या? क्या चीज कॉमन है?
ये के जो आया है, जो के आया है, यहाँ पर के आया है, के बिना आया है, के साथ आया है, मतलब ये क्या कर, राम सीता, सॉरी सीता राम के साथ वनवास गई, तो क्या बता रहे हैं, किसके साथ वनवास गई, राम के साथ, तो इस संबंध बता रहा है, तो इसलिए हम यहाँ पर क्या हो जाता है, sambandhbodhak अव्यय हो जाता है। ठीक है बच्चों, अभी देखते हैं कुछ और एग्जाम्पल्स के जरिए हम और भी देखते हैं इसको कि संबंध बोधक और क्रिया विशेषण में अंतर क्या है। ये बहुत टेंशन की बात है। अभी मैंने बताया था आप लोगों को कि ये तो एक साथ आता है तो दिमाग कंफ्यूज हो जाता है कि होगा क्या, तो मैं आपको उस चीज को क्लियर करती हूँ कि कभी डाउट ना हो आपको। ठीक है, तो कुछ स्थानवाचक क्रिया विशेषण, स्थानवाचक क्रिया विशेषण देखिए, स्थानवाचक क्रिया विशेषण हमने पढ़ा था, जहां जिससे पता चले क्रिया विशेषण क्या होता है वो भी पता है आपको, और कालवाचक नहीं पता है तो पिछले वीडियो में जाके आप मेरा क्रिया विशेषण वाली वीडियो देखिए और उसमें देखिए कि स्थानवाचक और कालवाचक क्रिया विशेषण क्या है। ठीक है, और क्या होता है, दोनों में कुछ अंतर होते हैं, जैसे स्थानवाचक क्रिया विशेषण और कालवाचक क्रिया विशेषण संबंध बोधक भी हुए तथा विशेषण भी, भी है। तो अभी हम कंफ्यूज होते हैं, ये शब्द इसमें भी आते हैं, ये शब्द इसमें भी आते हैं, तो हम इन दोनों को अंतर कैसे करें, तो इनका अंतर हम कैसे सीखेंगे। देखो बच्चों, जब इनका प्रयोग संज्ञा के साथ, संज्ञा और सर्वनाम के साथ होता है, तब यह संबंध बोधक कहलाते हैं। याद रखिएगा ये चीज। क्रिया विशेषण और विशेषण में भी मैंने अंतर बताया था। विशेषण क्या करता था, संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताता है, और क्रिया विशेषण क्या करता है, क्रिया की विशेषता बताता है। तो संबंध बोधक क्या क्या कर रहा है, संबंध बोधक क्या कर रहा है, वो भी संज्ञा और सर्वनाम के संबंध बताता है। संज्ञा और सर्वनाम का वाक्य में आए अन्य शब्दों के साथ वो क्या करता है, संबंध बताता है। इस बात को ध्यान में रखिएगा। ठीक है, तो ये क्रिया की विशेषता को प्रकट करते हैं। क्रिया विशेषण क्या कहलाते हैं, जाहिर सी बात है क्रिया विशेषण क्रिया की विशेषता प्रकट करेंगे। अब हम इस बात को अच्छे से थोड़ा उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। ठीक है बच्चों, भीतर जाना मना है, अभी भीतर जाना मना है तो कहाँ जाना मना है, प्रश्न हम क्या पूछ रहे हैं, कहाँ। ठीक है, कहाँ जाना मना है, भीतर जाना मना है, तो ये क्या होगा, ध्यान रखिए क्रिया विशेषण। जाहिर सी बात है ये क्रिया से सवाल पूछ रहे हैं हम, क्रिया के लिए बताया जा रहा है, तो ये क्या बात होगा, ये आपका क्रिया विशेषण होगा। राधा ऊपर बैठी है तो कहाँ बैठी है, क्या होगा बोलो आप लोग, क्या होगा, कहाँ बैठी है, ऊपर बैठी है, क्रिया विशेषण। पहले आओ, कहाँ आओ, पहले इधर आओ, ठीक है, या आओ, तो ये क्या हो जाएगा आपका क्रिया विशेषण हो गया। ठीक है बच्चों, इतना तो समझ में आया आप लोगों को। अब देखिए इन्हीं वाक्यों को कैसे हम कन्वर्ट कर सकते हैं संबंध बोधक में। ठीक है बच्चों, अब देख लीजिए एक बार इसे भी।
संबंध बोधक क्या है? कमरे के भीतर जाना मना है। अभी उसी वाक्य को मैंने चेंज कर दिया, बताओ कमरे के भीतर, अब यहाँ पर क्या आ गया आपका? के आ गया। तो अभी क्या हो गया, यहाँ कमरे के भीतर जाना है मना है, तो कहाँ जाना मना है? कमरे के भीतर। तो अब कमरे का संबंध हो गया ना, ठीक है, तो अभी के भीतर आ जाएगा, के ऊपर आ जाएगा, से पहले आ जाएगा, तो ये क्या करते हैं? संबंध बोधक होते हैं, ठीक है। आपने देखो आपका कारक जब पढ़ेंगे हम लोग, कारक में जो होता है संबंध कारक, कारक जब हम पढ़ेंगे तो कारक में होता है संबंध कारक, जो क, का, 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 के, की, ठीक है, रा, ये स्या, से, सौ, ठीक है, इस तरीके करण कारक, ये सारे जब चीज हम कारण कारक के पार्ट पढ़ेंगे उसमें वो सारे डाउट और भी अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। तो आपको समझ में आया बच्चों? हो उम्मीद है कि मुझे बहुत अच्छे से समझ में आया। और आज का ये टॉपिक छोटा था इसलिए वीडियो भी बहुत छोटा हो गया, तो आप लोग सोचेंगे कि बहुत मजा आ गया आज, तो बहुत जल्दी ही खत्म हो गया सारा सिलेबस। ठीक है बच्चों, उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद बच्चों।